Good evening and welcome to my channel SEO Mandira Das दोस्तों। तो ये जो वीडियो मैं आप पब्लिश करने जा रही हूँ, इसके बारे में ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसका Part-1 मैंने ऑलरेडी पब्लिश कर दिया है, आप लोग ज़रूर उसको देखिए, जिसमें हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं कि न्यू यूट्यूबर्स के लिए 10 SEO tips, जिससे आपका न्यू वीडियोस जो आप पब्लिश कर रहे हो उसका रैंकिंग अच्छा आएगा, लाइक्स आएगा, सब्सक्रिप्शन आएगा और आपका लेवल एनहांस होगा। तो कुछ पॉइंट्स मैंने Part-1 में डिस्कस किया है, 10 में से 4 पॉइंट तक वहाँ पे मैंने डिस्कस किया था। तो 4 पॉइंट को आप Part-1 में देख लीजिए, मैं दोबारा नहीं बोल रही हूँ, मैं सीधा-सीधा जा रही हूँ नेक्स्ट पॉइंट में। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या है दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है, एक और इम्पोर्टेंट चीज़, optimize your YouTube video like a blog. जैसे कि हम लोग जो ब्लॉग लिखते हैं, जो ब्लॉगर हैं, जो ब्लॉग में लिखते हैं, तो वहाँ पे क्या करते हैं हम लोग तरह तरह की डिफरेंट टॉपिक्स लेके ब्लॉग को लिखते हैं। और जिन लोगों का ब्लॉगिंग बहुत अच्छा होता है वहाँ पे बहुत पब्लिशर्स आते हैं, उसको एडवर्टाइज मिलता है। तो यूट्यूब भी लाइक अ ब्लॉग, तो यूट्यूब में हम लोग जो वीडियो दे रहे हैं वो जैसे कि ब्लॉगिंग में हम लोग राइटिंग करके करते हैं, यहाँ पे हम लोग कुछ टेक्निकल चीज़ या कुछ भी चीज़ हम लोग दिखाते हैं, आइदर खुद को दिखाते हैं, खुद को प्रेजेंटेशन करते हैं बाय टॉकिंग, और mainly we are doing everything by talking. तो अगर आप स्क्रीन दिखा रहे हो या खुद को दिखा रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, बट आप यहाँ पे राइटिंग करके तो वीडियो बना नहीं सकते, आपको टॉकिंग करना पड़ेगा। तो YouTube is same as blog. Blog में जैसे आप राइट करते हो, वीडियो पोस्ट करते हो, यूट्यूब भी सेम ही है। तो यूट्यूब में क्या करना है आपको, पहले ही आपका वीडियो का जो टाइटल है तो उसमें क्या करना है, आपका जो मेन कीवर्ड है, कीवर्ड दो तरीके का होता है, इस बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो पब्लिश करूंगी, आप लोग ज़रूर देखना ऑन कीवर्ड्स। तो उस कीवर्ड्स को आपको क्या करना होता है, आपके वीडियो के टाइटल में जितना आगे हो सके, या तो बिगिनिंग में या तो नेक्स्ट वर्ड में आपको डाल देना है कि SEO ट्रेनिंग, अगर ये कीवर्ड आप बोल रहे हो SEO training on YouTube, ऐसे अगर बोल रहे हो तो SEO और ट्रेनिंग, ये जो आप YouTube में दे रहे हो, ये जो मेन कीवर्ड है, इसको आपको पहले कीवर्ड में या दूसरे कीवर्ड में आपका जो टाइटल है उसमें डाल देना पड़ेगा। और क्या है कि आपको सेकंड थिंग क्या करना पड़ेगा, आपका जो डिस्क्रिप्शन है वीडियो की, तो आपके डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में जैसे आप लोग जानते हैं एच वन एच टू, जो एच टी एम एल जानते हो वो तो जानते हैं H one H two tag, तो जो नहीं जानते उसके लिए बोल रही हूँ, एच वन है मेन लाइन, एच टू है सब टाइटल और सब लाइन, जो मेन टाइटल की बाद में लिखा जाता है। तो उस मेन टाइटल में जैसे कि आपने टाइटल में कीवर्ड्स लिखा था, वही कीवर्ड आपको डिस्क्रिप्शन में जितना बिगिनिंग में हो सके, या तो फर्स्ट में या तो सेकंड लाइन में आपको डाल देना है। और थर्ड क्या करना है, टैग्स। टैग्स एक बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
तो ये टैग अगर आप नहीं दोगे, ठीक ठाक से नहीं दोगे, तो वीडियो आप कितना भी अच्छा बना लो आपका जाएगा नहीं, ऊपर जाएगा नहीं, रैंकिंग नहीं जाएगा। तो वो टैग भी आपको बहुत ही अच्छी तरीके से देना पड़ेगा। और फोकसिंग ऑन your keyword, ये सब ऑल टाइम दिमाग में रखिए। आपका जो मेन कीवर्ड है वो आपको फोकस करना ही पड़ेगा, या चाहे टाइटल हो या डिस्क्रिप्शन हो या टैग हो, तीनों चीज़ों में आपको वो मेन कीवर्ड रहना ही चाहिए। अच्छा, बट एक चीज़ याद रखिए, आप ओवर स्टफिंग मत कीजिए, मतलब नेचुरली कीवर्ड्स को दीजिए। ऐसे ऐसे मत कीजिए कि आपको देना है इसलिए पाँच बार, छः बार, सात बार ऐसे करके दे रहे हैं। अगर ऐसे करके दोगे तो गूगल क्या करेगा आपका वो, तो गूगल क्या करेगा आपका वो रैंक नहीं देगा, आपका रैंक हट जाएगा। तो ऐसे ही नेचुरली कर दो कीवर्ड्स को। अच्छा, इसके बाद चलिए, इसके बाद जो सिक्स पॉइंट है वो है magnetize watcher with your video. मतलब क्या है, ये जो मैं बोल रही हूँ मुझे इस तरीके से बोलना होगा या इस तरीके से आप लोगों को दिखाना होगा कि आपको इंटरेस्ट लगे। अगर आप लोगों को इंटरेस्ट ही ना लगे मेरे वीडियो में तो आप क्या करोगे, एक दो मिनट मैक्सिमम या उतना भी नहीं, कुछ सेकंड्स या थर्टी फोर्टी सेकंड्स देख के क्या बोल रहा है यार, अरे तो अच्छा नहीं लग बोल रहा है, ऐसे बोल कर आप चले जाओगे। मैं भी बहुत वीडियो स्किप करती हूँ, आप लोग भी करते हो, नेचुरल है, सभी करते हैं। तो कैसे आपको वीडियो को बनाना है, जैसे कि आप इंटरेक्शन बढ़ाना है, आप जिसको दिखा रहे हो, जो आपके टारगेटेड ऑडियंस है, जो ऑडियंस को आप टारगेट कर रहे हो, आप अगर सिंगर हो तो आपका लिसनर्स जो ऑडियंस है, जैसे कि मैं हिंदी में बना रही हूँ तो इन जो इंग्लिश स्पीकिंग पर्सन है, नेटिव है, या बंगाली स्पीकिंग नेटिव है, बंगाली को तो तब भी समझ में आएगा, लेकिन जो इंग्लिश स्पीकिंग है वो मेरी टारगेटेड ऑडियंस नहीं है, क्योंकि उन लोगों को समझ में नहीं आएगा। हाँ, वो लोग ये पढ़ सकते हैं, लेकिन मेरे कोई भी बात उनको समझ में नहीं आएगा लैंग्वेज प्रॉब्लम की वजह से। तो मेरा टारगेट ऑडियंस मेनली है Hindi speaking guys and secondly Bengali speaking. तो मुझे ऐसे करके ऐसे करके जोड़ना होगा कि आप लोग जो सुन रहे हो वो भी कनेक्टेड फील करो मेरे वीडियो से। वो उसके लिए आप लोगों को कुछ ऐसे कुछ होमवर्क या ऐसे कुछ बोलना पड़ेगा कि आप कमेंट में ये लिखिए, वो कीजिए। आप बहुत बिग जो ब्लॉगर्स है उसके अगर आप यूट्यूबर्स है उसके अगर वीडियो देखोगे तो वो बोलते हैं कि आप कमेंट्स में ये लिखो, वो करो, ये बोलो। तो क्या है, उससे क्या होता है, आपको जो सुन रहे हैं, देख रहे हैं, वो कनेक्टेड होता है आपके वीडियो के साथ कि अच्छा अच्छा ये वाला करना है, चलो गूगल में जाके करते हैं, करने के बाद उसको लिखेंगे ऐसे ऐसे करके। जैसे जैसे हम नॉर्मल ह्यूमन बीइंग है गाइस, तो हमारे दिमाग में जो आता है वही सोचिए, बहुत कॉम्प्लेक्स करके इसको मत सोचिए कि एसईओ करना है, ये करना है, वो करना है। जस्ट सिंपली सोचिए कि आप एक सिंपल ह्यूमन बीइंग हो तो आपको क्या करना है, आप क्या करना चाहते हो, आप कैसे सोचते हो, वैसे ही आपका ऑडियंस सोचेंगे। तो वैसे करके आपको क्या करना है, कनेक्ट कराना है।
पहले तो उन लोगों को ये भी बताना है आपको जो they are in the right place, वो सही जगह आए हैं, वो जो इन्फॉर्मेशन ढूंढने आए हैं वो आपके वीडियो से उसको मिलेगा, वो सही जगह पे है, ये बोलना बहुत ही ज़रूरी है उनको। एंड रिटेंशन, रिटेंशन क्या है, ये जो ऑडियंस को बांध के रखना, एक्चुअल वर्ड बांध के रखना, ये लेकिन एक बहुत ही बड़ा रैंकिंग फैक्टर है फॉर यूट्यूब, क्योंकि आप लोग जानते हो कि फोर थाउजेंड आवर्स आप लोगों को वॉच टाइम होना चाहिए। तो ये वॉच टाइम ही है रिटेंशन और बांध के रखना कि आपके वीडियो टिल द एंड तक लोग देखें, तो ये बहुत ज़रूरी है। लॉन्ग इंट्रो मत दीजिए वीडियो के शुरू में। हम लोग वीडियो को सर्च करते हैं, कुछ सीखने के लिए सर्च करते हैं, तो तब जाके वीडियो के बिगिनिंग में अगर बोलने लगे मैं ये हूँ वो हूँ, मैं वो करता हूँ, ये करके आया हूँ, ये होगा वो होगा, कोई नहीं देखेगा, इंटरेस्ट नहीं आएगा। लोग चाहते हैं कि वीडियो के क्लिक करूँ, थर्टी फोर्टी सेकेंड के बाद मेन मुद्दा पे वो आ जाए जो वीडियो बना रहा है। तो वही है कि स्किप कीजिए, लॉन्ग इंट्रो स्किप कीजिए, छोटा छोटा करके बोल दीजिए एंड वॉचर को क्यूरियस कीजिए कि नेक्स्ट आपका क्या होने वाला है, सेवन पॉइंट में क्या आने वाला है, मैंने मेरे सेवन पॉइंट इतना ही अमेजिंग होने वाला है, आप लोग सोच भी नहीं सकते हो। तो क्यूरियस, क्यूरियोसिटी बढ़ाइए लोगों को। अच्छा, अब जाके क्या करना है, सेवन पॉइंट में encourage watcher to comment on your video. सबको आपको इनकरेज करना है कि आप वीडियो को कमेंट करो। कमेंट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। क्यों इंपॉर्टेंट है कि जब कोई, मानिए मैंने ये वीडियो देख रहे हैं, आप में से बहुत सारे ये देख रहे हैं, लेकिन देख के आप बंद करके चले गए। हम लोग भी मैक्सिमम वही करते हैं कि कोई वीडियो सर्च करते हैं, देखते हैं, उसके बाद ऑफ करके चले जाते हैं। बहुत ही कम लोग हैं जो उसमें उतना टाइम देते हैं कि कमेंट करें। और कमेंट भी कैसे कराना है, ऐसे मत बोलिए कि कमेंट कीजिए प्लीज़ कमेंट, ऐसे मत बोलिए। आप ऐसे बोलिए कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, अगर आप और वीडियो देखना चाहते हो तो आप Comment section में बोलिए, या कोई क्वेश्चन है तो Comment section में बोलिए, ऐसे करके बोलिए। तो मतलब उसको कनेक्ट करके बोलिए, आपके कनेक्ट कर रहे हो व्यूअर्स को, ऐसे करके कमेंट करने के लिए बोलिए, नेचुरल वे में बोलिए जैसे। तो ज, तो यही है मेन एक थिंग जो आपका कमेंट बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है यूट्यूब वीडियो के लिए। जितना ज़्यादा आपको कमेंट मिलेगा, यूट्यूब जब आपको क्रॉल करेगा, सर्च करेगा, तो समझेगा कि ठीक है आपका वीडियो देख के पीपल बहुत बहुत हैप्पी है, वो कमेंट कर रहे हैं अपने से, तो ये वीडियो को वो इन्हेंस पोजीशन में लेके जाएगा यूट्यूब, उसको आप कर देगा। तो एट पॉइंट में क्या होगा, say your target keyword in your video. आपका जो टारगेट कीवर्ड है, मैंने पहले भी बहुत बार बोला है जब टाइटल डिस्क्रिप्शन आप लोगों को समझा रही थी, टैग समझा रही थी पॉइंट में, तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है।
यूट्यूब क्या करते हैं, आपके वीडियो से एक ऑटोमेटिक स्क्रिप्ट निकाल लेता है, वो हमारे समझ में नहीं आएगा, वो एक टेक्निकल स्क्रिप्ट है जो वो निकाल लेता है। और निकालने के बाद क्या करता है, वो क्रॉल करता है पेज, वीडियोस कॉल करके आपको एक रैंकिंग देता है। तो अगर आप टारगेट कीवर्ड को आपके वीडियो में बोलोगे, बार बार बोलोगे, जे एक चीज़ याद रखना, ये ब्लॉग नहीं है। ब्लॉग में क्या होता है, राइटिंग होता है वेबसाइट में, तो वेबसाइट में गूगल के क्रॉलर आके क्या करते हैं, वो सर्च करके आपको रैंक देता है। ये एक टॉक चीज़ है, एक टॉक शो है, टॉक करना पड़ता है, तो टॉक को भी यूट्यूब क्रॉल करता है, टॉक को भी वो सुनता है और एक स्क्रिप्ट बनाता है, स्क्रिप्ट बना के उसको क्रॉल करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको बहुत अच्छी तरीके से दिमाग में रखिए। ये जो क्रॉलिंग करता है उसमें अगर आप जब बोल रहे हो बिगिनर्स, जैसे कि मेरे जो कोर्स है for beginner, beginner YouTube SEO, तो ये वर्ड मैं जितने बार बोलूँगी, जितने तरीके से बोलूँगी, तितने बार मेरा वीडियो सक्सेसफुल होगा, क्योंकि यही मेरा मेन पॉइंट है या मेन कीवर्ड्स है। तो दे विल नोटिस, वो लोग नोटिस करेंगे कि आप इसको बार बार बोल रहे हो। तो नेक्स्ट चलिए, प्रमोट योर वीडियो एवरीवेयर, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़। और नाइन्थ, हम लोग almost done for this course and for this tips today. तो क्या करना है, आप लोगों को प्रमोट करना है एवरीवेयर, ईमेल में कर सकते हो, सोशल मीडिया में कर सकते हो, ब्लॉग में कर सकते हो, जितने भी आपका जो भी कांटेक्ट है, फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन वगैरह वगैरह सब में, रेडिट, कोएरा, कोएरा एक बहुत ही अच्छा मीडियम है जिसमें आप लोग प्रमोट कर सकते हो, क्वेश्चन आंसरिंग का बहुत फेमस मीडियम है, तो वहाँ पे आप लोग प्रमोट करो जितना हो सके। और last but not the least दोस्तों क्या है, ऑप्टिमाइज योर चैनल्स पेज। कैसे ऑप्टिमाइज, अब आप लोग बोलोगे ऑप्टिमाइज क्या, ऑप्टिमाइज कैसे करें। ऑप्टिमाइज मतलब है इसको लुक्रेटिव बनाना। ऑप्टिमाइज का एक इजी इंग्लिश है लुक्रेटिव बनाना, बहुत ही रोमांच बनाना। जैसे कि इसको, इसका अमेजिंग लुक दो, एक बहुत अच्छा लुक्स जो देख के पीपल को अच्छा लगे, आँख में अच्छा लगे, मन में अच्छा लगे कि हाँ ठीक है ये तो बहुत अच्छा है, चलो नेक्स्ट पेज में चले, या एक मिनट तो बहुत अच्छा आ रहा है, इसको नेक्स्ट दो मिनट सुने, तीन मिनट सुने, ऐसे करके उन लोगों का इंटरेस्ट भी बढ़ाना है, पेज को अच्छे से बनाना है। और सेकंड थिंग क्या है, डिस्क्राइब कीजिए आपके टारगेटेड कीवर्ड। जैसे कि मेरा ये वीडियो मेनली है उस लोगों के लिए जो new in YouTube, YouTube SEO for newcomers, YouTube SEO for beginners, जो बिगिन कर रहा है यूट्यूब।
एसईओ को। ये एक्सपर्ट के लिए नहीं है या बहुत फेमस कोई ब्लॉगर या यूट्यूबर के लिए नहीं है जिसका लाखों लाखों सब्सक्रिप्शन है, मिलियंस ऑफ सब्सक्रिप्शन है। ये है mainly YouTube SEO for beginners, जो बिगिन करने जा रहा है, जिसका चैनल न्यू है, उन लोगों के लिए। तो ऐसे करके आपके जो कीवर्ड है उसको डिस्क्रिप्शन में डाल के एक पेज सेटअप कीजिए और हो गया आपका एसईओ। तो दोस्तों आशा करते हैं कि मेरा जो ये प्रयास था आप लोगों के लिए, जो 10 टिप्स आपको दिया, ये आपको काम में आएगा। मेरा Part-1 में आधा हिस्सा है तो वो ज़रूर देखिए। मैं यहाँ पे कार्ड पे एंट्री कर दूंगी तो आप लोग वहाँ पे क्लिक कर देना। और ये ना बोल के तो मैं ख़त्म नहीं कर सकती, like all the bloggers and YouTubers, मेरा नाम है मंदिरा दास, मैं एसईओ एक्सपर्ट हूँ। और आप प्लीज़ लाइक कर देना मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे, शेयर कर देना अगर मन चाहे तो, एंड सब्सक्राइब कर देना अगर आपको नेक्स्ट वीडियोस देखना है। बेल बटन में क्लिक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। तो इस तरीके का दूसरा वीडियो भी मैं ले, लाते रहूँगा। कुछ टेक्निकल वीडियोस भी ला, ला रही हूँ, कुछ गेम रिलेटेड वीडियो भी ला रही हूँ जिससे आप अर्न कर सकते हो ऐसे कुछ वीडियो, कुछ फ्रीलांसिंग वीडियोस आप वर्क के वो भी मैं कर रही हूँ। तो प्लीज़ सपोर्ट मी, मैं भी नया हूँ, आप लोगों के लिए मैं नया नया तरीका ला रही हूँ जो, जो कि न्यू है, जो बिगिनर है, जो न्यू कमर है यूट्यूब फील्ड में। सो, आज के लिए यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you and good night everyone.